आइए इस दिए हुए व्यंजक का वर्गीकरण द्वारा गुणन खंडन करते हैं। हम यहाँ वर्गीकरण की बात कर रहे हैं, तो आइए देखते हैं कि वर्गीकरण क्या होता है और इसे हम जल्दी ही जान जाएँगे, क्योंकि हमें दिए हुए व्यंजक को वर्गीकरण द्वारा ही सरल करना है। हम बिना वर्गीकरण के इसका गुणन खंडन यानी फैक्टराइजेशन नहीं कर सकते हैं। अगर हम यहाँ प्रत्येक पद को देखें तो यहाँ एक पद को छोड़कर सभी पद पाँच से विभाज्य यानी डिविजिबल हैं, इसलिए हम यहाँ पाँच को गुणन खंडन द्वारा बाहर नहीं निकाल सकते हैं और ना ही यहाँ सभी पद आर या एस से विभाज्य हैं। ये केवल आर से विभाज्य हैं और ये केवल एस से विभाज्य हैं और ये दोनों में से किसी से विभाज्य नहीं है, तो इन चार पदों में से कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। इसलिए हमें इसका वर्गीकरण इस तरह करना होगा ताकि हमें इनके बीच कॉमन फैक्टर मिल सके। तो चलिए अब हम इन्हें सरल करते हैं। यहाँ ये सोचना कि हम इसका गुणन खंडन कैसे करें एक कला है, लेकिन यहाँ ये प्रश्न पहले से ही सरल रूप में दिया हुआ है। अगर हम इन पहले दो पदों को देखते हैं जो पांच आर एस और पच्चीस आर है, हम यहाँ स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि इन दोनों पदों में कुछ कॉमन फैक्टर हैं। ये दोनों पांच से विभाज्य हैं और ये दोनों आर से भी विभाज्य हैं। अब अगर हम इसे गुणन खंडन द्वारा बाहर निकालना चाहते हैं, मतलब अगर हम इसे दो व्यंजकों के गुणनफल के रूप में दोबारा लिखना चाहते हैं, तो हम इसे किस तरह से लिख सकते हैं? हम इसे इस तरह लिख सकते हैं, पांच आर गुणा इस पांच आर एस को पांच आर से विभाजित करने पर हमें क्या प्राप्त होगा? हम जानते हैं हमें यहाँ एस प्राप्त होगा, जमा अब पच्चीस आर को पांच आर से विभाजित करने पर क्या प्राप्त होगा? पच्चीस को पांच से विभाजित करने पर हमें पांच मिलेगा और फिर आर को आर से विभाजित करने पर हमें एक मिलेगा। इस तरह पच्चीस आर बटा पांच आर बराबर पांच होगा। इस तरह हमने इन दोनों पदों को गुणनखंडित कर दिया है। चलिए अब इन दोनों पदों को देखते हैं। हम देख सकते हैं कि इन दोनों पदों में ऋणात्मक तीन या धनात्मक तीन कॉमन फैक्टर है, तो हम यहाँ ऋणात्मक तीन लेते हैं। यहाँ हमारा मकसद है कि हमें इसको ऋणात्मक तीन गुणा एस जमा पांच के रूप में गुणन खंडित करना है और हम देख सकते हैं कि इसका गुणन खंडन करने पर हमें एस जमा पांच ही मिलेगा। चलिए ऋणात्मक तीन को गुणन खंडन द्वारा बाहर निकालते हैं। अब इन दोनों पदों को हम दोबारा इस तरह लिखते हैं, ऋणात्मक तीन गुणा इस ऋणात्मक तीन एस को ऋणात्मक तीन से विभाजित करने पर हमें क्या मिलेगा? ऐसा करने पर हमें एस मिलेगा और ऋणात्मक पंद्रह को ऋणात्मक तीन से विभाजित करने पर क्या मिलेगा? ये धनात्मक पांच के बराबर होगा।
इस तरह हमने आसानी से वर्गीकरण द्वारा गुणन खंडन कर लिया है। अब आप यहाँ कुछ रोचक चीज़ों के बारे में सोच रहे होंगे। हम इसे सत्यापित भी कर सकते हैं कि हमने इन प्रत्येक व्यंजकों को वितरित करते हुए इसे ठीक तरह से गुणनखंडित किया है। तो यहाँ पाँच आर गुणा कोष्ठक में एस जमा पाँच और ऋणात्मक तीन गुणा कोष्ठक में एस जमा पाँच को हल करने पर हमें ठीक यही मिलता है। लेकिन अभी आप सोच रहे होंगे कि यहाँ हमारे पास पाँच आर गुणा कोष्ठक में एस जमा पाँच है और यहाँ ऋणात्मक तीन गुणा कोष्ठक में एस जमा पाँच है। तो अब इस व्यंजक में हमारे पास चार पदों की जगह केवल दो पद हैं। ये पहला पद है और ये दूसरा पद है। और इन दोनों पदों में s जमा पाँच कॉमन फैक्टर है। तो अब हम s जमा पाँच को गुणन खंडन द्वारा बाहर निकाल सकते हैं। इसलिए हम इसे कोष्ठक में s जमा पाँच गुणा पाँच आर लिख सकते हैं, क्योंकि अगर हम पाँच आर गुणा कोष्ठक में s जमा पाँच लेते हैं और इसमें से s जमा पाँच को गुणन खंडन द्वारा बाहर निकालते हैं तो यहाँ केवल पाँच आर बचेगा। और इसी तरह अगर हम ऋणात्मक तीन गुणा कोष्ठक में s जमा पाँच लेते हैं और इसमें से s जमा पाँच को गुणन खंडन द्वारा बाहर निकालते हैं तो यहाँ केवल ऋणात्मक तीन बचेगा। इस तरह हमने इस व्यंजक का वर्गीकरण द्वारा गुणन खंडन कर लिया है। ये कोष्ठक में s जमा पाँच गुणा कोष्ठक में पाँच आर घटा तीन है। अब हम इन्हें गुणा करके सत्यापित भी कर सकते हैं। अगर हम s जमा पाँच को इन प्रत्येक पदों के साथ गुणा करते हैं तो हमें ये व्यंजक मिलेगा। अगर हम यहाँ पाँच आर से गुणा करते हैं तो हमें ये व्यंजक मिलेगा। और फिर अगर हम इसे ऋणात्मक तीन से गुणा करते हैं तो हमें ये व्यंजक मिलेगा। तो यहाँ सरल करने पर ये इसके बराबर हो जाता है, इसलिए हमने इसका गुणन खंडन कर लिया है।